aryan khan जब तक जेल में रहे तब तक shahrukh khan किन हालातों में थे, क्या उन पर बीत रही है, ये बताया उस शख्स ने जिसकी इस दौरान shahrukh khan से कई मुलाकातें हुई। सतीश मानेशिंदे aryan khan का केस शुरुआत से वही संभाल रहे थे, एंड में मुकुल रोहतगी ने ये केस संभाला। सतीश मानशिंदे की मल्टीपल टाइम्स मीटिंग हुई shahrukh khan से अपने बेटे की बेल पर अपडेट्स के मामले में और इस केस के मामले में। हमने कई बार सतीश मानशिंदे को मन्नत के बाहर स्पॉट किया गया। सीधे जब भी हाईकोर्ट में या सेशंस कोर्ट में हियरिंग हुई तो उसके बाद हमने सतीश मानशिंदे को मन्नत जाते हुए ही देखा। ऐसे में आज जब सतीश मानशिंदे और जितने भी shahrukh khan की लीगल team के मेंबर्स थे उनकी एक बहुत बड़ी जीत हुई है, तो सभी ने उन्हें भी बधाइयां दी और इसी के साथ उनसे पूछा गया कि आपकी इस दौरान shahrukh khan से मीटिंग तो हुई होगी, किन हालातों में थे वो, कैसे थे वो। इस पर सतीश मानशिंदे ने जवाब दिया कि कहना पड़ेगा कि shahrukh khan बहुत स्ट्रांग है। इन हालातों का सामना shahrukh khan ने काफी मजबूती से किया, जो कि आसान नहीं था। एज अ फादर कोई भी ऐसी स्थिति से टूट सकता है और मैं ये चाहूंगा कि किसी भी पिता को अपने बेटे के लिए इस तरह के दिन ना देखने पड़े और इस तरीके से अपने बेटे के लिए कोई भी पिता ना तरसे। ये शब्द कहे सतीश मानशिंदे ने, लेकिन ये भी कहा कि शाहरुख ने पूरी सिचुएशन को बहुत ही स्ट्रॉन्ग तरीके से हैंडल किया। तो वाकई में ये एक बहुत बड़ी बात है शाहरुख को लेकर। शाहरुख शुरुआत से ही बाजीगर रहे हैं, जिंदगी ने हराने की कोशिश की लेकिन उनकी हिम्मत ने उन्हें हमेशा जिताया है और इस बार भी shahrukh khan की एक बहुत बड़ी जीत हुई है। उनका बेटा aryan khan जल्द ही जेल से बाहर आएगा और मन्नत में उनके साथ रहेगा। हालांकि ये बात अलग है कि अब जिंदगी वैसी नहीं रहेगी, जिंदगी के प्रति सोच आर्यन की बहुत बदलेगी। बहुत कुछ वो जेल में रहने के दौरान देख कर आए हैं, ग्राउंड्स पर रहकर उन्होंने रियलिटी देखी है कि कैसे कैदी होते हैं, कैसे जेल की जिंदगी होती है। तो कह सकते हैं कि aryan khan की 23 साल की उम्र पर जेल के ये 23 दिन बहुत भारी पड़ने वाले हैं। जिंदगी भर ये जो इंसिडेंट उनकी लाइफ का है ये काफी अहम इंसिडेंट होगा और इससे बहुत कुछ सीख कर ही आर्यन बाहर निकलेंगे। लेकिन shahrukh khan ने बहुत strongly अपने आप को संभाला है। कल भी इनफैक्ट shahrukh khan को स्पॉट किया गया था मुंबई के एक होटल में, जहां पर मुकुल रोहतगी और बाकी team के मेंबर्स से shahrukh khan ने मुलाकात की थी और पूरी अपडेट ली थी केस को लेकर।